इस कहानी की शुरुआत में हम एक जंगल को देखते हैं जिसमें बहुत सारे मैजिकल क्रिएचर्स रहते हैं और यहाँ पर बहुत अलग अलग तरीके के और एंटी क्रिएचर्स रहते थे, जो कि दिखने में बहुत ही क्यूट होते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत प्यारी सी बच्ची को देखते हैं जो कि एक परी होती है और इस लड़की का नाम Maleficent होता है। और यहाँ पर हम जान पाते हैं कि ये इस जंगल की क्वीन है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि जब Maleficent अपने जंगल में घूम रही होती है तो उसे वहाँ पर पता चलता है कि उसके जंगल में कोई इंसान घुस आया है। और जब उसे देखने के लिए वहाँ पर जाती है तो उसे वहाँ पर एक छोटा सा लड़का दिखाई देता है और इस लड़के का नाम स्टेफन होता है। तब Maleficent उस लड़के से सवाल करती है कि तुम आखिर हो कौन और यहाँ पर क्यों आए हो? तब वो लड़का बताता है कि मैं पास के ही एक किंगडम से आया हूँ और मैं यहाँ पर रास्ता भटक कर आ गया हूँ, जिसकी वजह से तुम्हारे लोग मुझे मारने की कोशिश कर रहे हैं। अब फाइनली यहाँ पर Maleficent उस लड़के को छोड़ने आ जाती है और उससे कहती है कि तुम यहाँ से अब अकेले जाओ। तब वो लड़का उससे कहता है कि नहीं, मैं अकेले जा रहा हूँ, लेकिन मैं इस जंगल में फिर से आऊंगा। तब उससे Maleficent कहती है कि नहीं, तुम यहाँ पर दोबारा लौट के कभी मत आना, क्योंकि ये बहुत ही मायावी जंगल है और तुम इसके अंदर खो जाओगे। तब यहाँ पर फाइनली स्टीफन Maleficent से कहता है कि आखिर मेरा कोई नहीं है और क्या तुम मुझसे दोस्ती करना चाहती हो? तब यहाँ पर Maleficent भी उसे बताती है कि मेरा भी कोई कुछ खास नहीं है और यहाँ पर ये दोनों एक दूसरे के साथ दोस्ती कर लेते हैं। लेकिन ये लोग जैसे ही अपने हाथ को मिलाते हैं तैसे ही Maleficent को उसके रिंग से करंट का झटका लग जाता है और यहाँ पर वो बताती है कि परियों को लोहे से एलर्जी है, क्योंकि लोहा परियों को जला देता है। और इतना सुनते ही स्टीफन उस रिंग को निकाल कर दूर फेंक देता है और यहाँ पर वो Maleficent का विश्वास जीत लेता है। अब हम देखते हैं कि स्टीफन यहाँ से चला जाता है। अब हम देखते हैं कि स्टीफन जिस किंगडम में रहता था वो किंगडम इस जंगल पर हमला करना चाहता था और इसे पूरी का पूरा अपना बनाना चाहता था, क्योंकि इस राज्य को पता था कि इस जंगल में बहुत ज्यादा खजाना है। लेकिन यहाँ पर हम फिर भी देखते हैं कि Maleficent और स्टीफन काफी अच्छे दोस्त बन जाते हैं और यहाँ पर अब ये लोग रोज मिलने लगे थे और साथ में ही मस्ती करते थे, खेलते थे। और अब ऐसे ही बहुत सारे दिन गुजर जाते हैं और यहाँ पर अब ये दोनों सोलह साल के हो जाते हैं। लेकिन यहाँ पर हम जान पाते हैं कि ये दोनों अब एक दूसरे से प्यार करने लगे थे और यहाँ पर Maleficent को ये लगने लगा था कि इंसान बहुत ही अच्छे होते हैं, लेकिन वो इस बात से बेखबर थे कि इंसानों के अंदर बुरी लालच भी होती है। अब हम देखते हैं कि एक दिन Maleficent अकेली होती है और वो सोच रही होती है कि एक साल हो गया और स्टीफन अभी तक मुझसे मिलने क्यों नहीं आया। लेकिन तभी उसे उसकी कही हुई एक बात याद आती है कि जब वो अब बड़ा हो जाएगा तो वो उस किंगडम पर पूरा राज कर लेगा और वो वहाँ का राजा बन जाएगा। लेकिन यहाँ पर Maleficent उसे सच्चा प्यार करती थी, जिसकी वजह से उसे कुछ भी पता नहीं चल पा रहा था कि स्टीफन एक लालची इंसान है। अब यहाँ पर Maleficent बैठ कर ये सब सोच ही रही होती है, तभी वो देखती है कि बाहर के किंगडम से एक बहुत बड़ी सेना उसके जंगल पर हमला करने के लिए आ रही है। तब वो बहुत तेजी से जाती है और अपने जंगल के सामने खड़ी हो जाती है और वो जाकर वहाँ के राजा से बात करती है और उससे कहती है कि तुम मेरे जंगल पर कब्जा नहीं कर सकते। तब वो राजा कहता है कि ये पूरा मेरा साम्राज्य है और इस पे मेरा ही कब्जा होना चाहिए। अब इतना ही कहकर वो राजा अपने सैनिकों को उस रानी को मारने के लिए कहने लगता है, क्योंकि उसे लगता था कि Maleficent बिल्कुल अकेली है। अब वो सैनिक जैसे इस पर हमला करने वाले होते हैं तैसे Maleficent अपनी पावर से वहाँ के सारे खतरनाक क्रिएचर्स को वहाँ पर बुला लेती है और अब देखते देखते वहाँ के हर तरफ से बड़े खतरनाक खतरनाक क्रिएचर्स निकलना शुरू हो जाते हैं और यहाँ पर क्रिएचर और इंसानों के बीच एक बहुत ही बड़ी फाइट होती है। लेकिन यहाँ पर ये सैनिक इन खतरनाक क्रिएचर्स के सामने टिक ही नहीं पाते। अब यहीं पर हम देखते हैं कि Maleficent वहाँ के किंग पर जाकर हमला कर देती है, लेकिन यहाँ पर वो राजा अपने लोहे के बने कवच से वो अपनी जान को बचा लेता है और उसकी पूरी आर्मी वहाँ से डर कर भाग जाती है।
और राजा वापस अपने किंगडम में लौट जाता है। और अब हम देखते हैं कि वो राजा काफ़ी बूढ़ा और कमज़ोर हो चुका था, इसीलिए अपने राज के सारे लोगों को अपने पास बुलाता है और उन सबसे कहता है कि तुम लोगों को पता है कि उस जंगल में कितने ज़्यादा खजाने हैं और मैंने शुरू से ही उस पर कब्जा करना चाहा है, लेकिन अब मुझमें इतनी ताकत नहीं रही कि मैं उस पर कब्जा कर सकूँ और उन लोगों से जंग लड़ सकूँ। तब वो इन सब लोगों से एक वादा करता है और वो कहता है कि अगर किसी ने जाकर Maleficent को मार डाला तो मैं उसे यहाँ का राजा बना दूंगा और मैं अपनी बेटी की शादी भी उसी से करा दूंगा। तब उसमें से एक लड़का आता है सामने और वो कहता है कि मैं जाकर Maleficent को मार सकता हूँ और उसकी लाश आपके पास लेकर आ जाऊंगा। और यहाँ पर हम जान पाते हैं कि ये लड़का कोई और नहीं बल्कि स्टेफन ही होता है, जिसने Maleficent को अपने प्यार में फंसा रखा था। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि स्टेफन कितना ज़्यादा कमीना इंसान है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि एक रात स्टीफन Maleficent से मिलने के लिए उस जंगल में फिर से आता है और यहाँ पर आने के बाद वो Maleficent को बुलाने लगता है। तब Maleficent उसके सामने आती है और उससे पूछती है कि तुम इतने सालों से आखिर कहाँ गायब थे और तुम्हें मेरी जरा सी भी याद नहीं आई। तब वो बताता है कि मैं अपने कामों में बहुत बिजी हो गया था और तुम मेरे दिल से आज तक नहीं गई, मुझे हमेशा तुम्हारा ही ख्याल रहता था और मैं अभी भी तुम्हें यहाँ पर बचाने के लिए ही आया हूँ, क्योंकि यहाँ का किंग तुम्हें मारना चाहता है, इसलिए तुम यहाँ पर अपना अच्छे से ख्याल रखना। अब हम देखते हैं कि ये दोनों एक जगह पर बैठकर बातें करने लगते हैं और यहाँ पर Maleficent अब इसे माफ कर देती है, क्योंकि यहाँ पर Maleficent को नहीं पता होता है कि स्टीफन के दिमाग में आखिर क्या चल रहा है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि स्टीफन उसे अपनी बातों में फंसा कर उसे एक नशे की दवाई पिला देता है और अब हम देखते हैं कि Maleficent थोड़ी ही देर में वहां पर बेहोश हो जाती है और अब स्टीफन अपना खंजर निकालता है और अब वो Maleficent को मारने ही वाला होता है और वो उसे यहाँ पर मार नहीं पाता, क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं से उससे प्यार करता था, लेकिन वो बहुत लालची भी होता है और वो उस पूरे राज पर राज करना चाहता था, जिसकी वजह से उसके दिमाग में एक आइडिया आता है और वो Maleficent के पंखों को काटने की सोचता है। और हम इसके बाद देखते हैं कि जब Maleficent की आंख जंगल में खुलती है तो उसे बहुत पेन हो रहा था और जब वो पीछे अपने देखती है उसके पंख गायब होते हैं और ऐसा देखकर Maleficent बहुत ज्यादा दुखी हो जाती है और यहाँ पर वो बहुत रोती और चिल्लाती है, क्योंकि यहाँ पर उसे उसी के प्यार ने दोबारा से धोखा दे दिया था। और अब हम यहीं पर स्टेफन को देखते हैं जो कि अपने साम्राज्य में वापस लौट जाता है और यहाँ पर उसके हाथों में Maleficent के पंख भी होते हैं और यहाँ पर वो उन पंखों को ले जाकर वहाँ के राजा को दिखाता है और कहता है कि मैंने अपना वादा पूरा किया है। और वहाँ का राजा Maleficent के पंखों को देखकर बहुत खुश होता है और यहाँ पर वो स्टीफन को यहाँ का नया किंग बना देता है। अब यहाँ पर आखिरकार स्टीफन की ख्वाहिश पूरी हो चुकी थी। अब दूसरी तरफ हम Maleficent को देखते हैं जो कि बहुत ज्यादा उदास होती है, क्योंकि अब वो उड़ भी नहीं सकती थी। अब हम देखते हैं कि Maleficent कहीं जा रही होती तभी उसे एक शिकारी दिखाई देता है जिसने एक कौवे को अपने जाल में फंसा लिया था, लेकिन ऐसा देखकर Maleficent को उस कौवे पर दया आ जाती है और यहाँ पर वो अपने मैजिक से उस कौवे को इंसान बनाने लगती है और ऐसा देखकर वो शिकारी उसे शैतान समझकर डर के वहां से भागने लगता है। इसके बाद वो कौवा Maleficent के पास आता है और यहाँ पर वो उसे शुक्रिया अदा करता है, लेकिन फिर वो उससे पूछता है कि आपने आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों किया। तब Maleficent कहती है कि मैं तुम्हें ऐसा नहीं बता सकती, मुझे खुद नहीं पता कि मैंने आखिर ऐसा क्यों किया, बस ये जानो कि मुझे तुम्हारे ऊपर दया आ गई थी। अब वो कौवा कहता है कि आपने मेरी जान बचाई, इसलिए मैं आपकी पूरी जिंदगी सेवा करूंगा। तब Maleficent भी उसकी बात मान लेती है और वो उस कौवे का नाम देवान रखती है।
अब वो उसे स्टीफन के पास भेजती है ताकि उसे ये पता चल सके कि स्टीफन ने उसके पंखों को क्यों काटा। तब वो कौवा जब स्टीफन के महल पर आता तो उसे पता चलता है कि स्टीफन ने बस राजा बनने की लालच में उसके पंखों को काट डाला। अब वो कौवा वापस आकर Maleficent को सारी बात सच सच बताता है, जिसकी वजह से Maleficent के दिल में इंसानों के लिए बहुत ही ज्यादा नफरत पैदा हो जाती है। अब हम दूसरी तरफ देखते हैं कि स्टीफन की शादी राजा की बेटी के साथ हो गई है और यहाँ पर कुछ महीनों के बाद उनकी एक बेटी भी पैदा होती है, जिसकी वजह से राज के सारे लोग बधाई देने के लिए वहाँ पर आए होते हैं। और यहाँ पर वो कौवा भी सारी बातें सुनकर जाकर Maleficent को बता देता है। अब इसी मौके का फायदा उठाकर Maleficent भी वहाँ पर उन्हें बधाई देने के लिए जाने लगती है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि Maleficent स्टीफन की बेटी के पास जाती है और इसकी बेटी को वहाँ पर वो एक श्राप दे देती है। वो कहती है कि जैसे ही ये बेबी सोलह साल की हो जाएगी तो उसी रात में ये चरखे की सुई पर अपना हाथ रखेगी और उसके रखते ही ये हमेशा के लिए एक गहरी नींद में चली जाएगी और इसके बाद ये कभी भी अपनी नींद से नहीं जगेगी। अब यहाँ पर स्टीफन अपनी बेटी को इस हालत में देखकर बहुत दुखी हो जाता है और यहाँ पर वो Maleficent के सामने गिड़गिड़ाने लगता है। तब यहाँ पर Maleficent फिर से दया कर देती है और उसे उस शराब को तोड़ने का एक राज बता देती है। वो बताती है कि अगर तुम्हारी बेटी के सोलहवें बर्थडे पर उसे एक सच्चा प्यार मिल गया तो ही उसकी जान बच जा सकती है। अब स्टीफन इस बात को लेकर काफी ज्यादा परेशान हो जाता है और वो अपने शहर के सारे चरखों को जलाकर राख करवा देता है। और स्टीफन वहाँ पर तीन छोटी छोटी परियों को बुलाता है और वो उनसे कहता है कि मेरी बेटी को यहाँ से कहीं सुरक्षित जगह पर लेकर जाओ और कहता है कि जब तक इसका सोलहवां बर्थडे नहीं गुजर जाता तब तक इसे यहाँ पर लेकर बिल्कुल मत आना। अब हम देखते हैं कि स्टीफन गुस्सा होकर अपने सैनिकों के साथ उसी जंगल पर अटैक करने के लिए फिर से निकल पड़ता है, लेकिन वो ऐसा नहीं कर पाता क्योंकि Maleficent जंगल के चारों तरफ बॉर्डर्स बना देती है ताकि यहाँ पर कोई भी लालची इंसान इस जंगल में ना आ सके। अब हम देखते हैं कि वो तीनों परियां उस बेबी को लेकर जंगल में बहुत दूर एक जगह पर आ गई थी और यहाँ पर ये तीनों परियां इंसान बनकर उस बेबी का देखभाल कर रही थी, लेकिन उस कौवे को उनके लोकेशन का पता चल जाता है और वो Maleficent को जाकर इस बारे में बता देता है और फिर Maleficent फौरन वहां पर जाती है और उस बच्ची को डराने की कोशिश करती है, लेकिन वो छोटी बच्ची Maleficent को देखकर रोने की बजाय हंस रही होती है और यहाँ पर Maleficent का दिल भी पिघल जाता है क्योंकि यहाँ पर Maleficent दिल से बिल्कुल बुरी नहीं होती। और यहाँ पर हम देखते हैं कि उन तीनों परियों की बेबी को केयर करने नहीं आती थी और ये तीनों परियां काफी केयरलेस भी होती हैं, इसीलिए Maleficent उस कौवे के थ्रू उसे खाना खिलाती थी और उसका ख्याल भी रख लेती थी। और जब भी वो बेबी किसी मुसीबत में होती थी तो Maleficent ही उसकी जान बचाती थी। कभी वो पहाड़ से नीचे गिरती थी या कभी पेड़ से नीचे गिरती थी, वो हर हाल में उसे बचा ही लेती थी। अब हम देखते हैं कि धीरे धीरे बहुत सारा वक्त गुजर जाता है और प्रिंसेस अरोरा काफी बड़ी हो जाती है और अब हम देखते हैं कि वो पंद्रह साल की हो चुकी थी, यानी उसके शराब का पूरा होने का समय आ चुका था। अब यहाँ पर हम ये भी जान पाते हैं कि प्रिंसेस अरोरा जंगल के दूसरी तरफ रहती थी और वो हमेशा Maleficent के जंगल की तरफ देखा करती थी क्योंकि उसे वो उधर जाना था। वो जानना चाहती थी कि इस जंगल के अंदर आखिर है क्या। तब Maleficent को ये सब पता चल जाता है क्योंकि वो उसे देखते हुए देख लेती है, क्योंकि अब वो भी अरोरा को पसंद करने लगी थी, इसीलिए वो अपने मैजिक की मदद से प्रिंसेस को अपने जंगल के अंदर लेकर जाती है, लेकिन वो उसे ले जाने के बाद वहीं पर छुप जाती है क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि अरोरा उसे दुश्मन समझ लेगी। अब हम देखते हैं कि जब अरोरा को होश आता तो वो देखती है कि वो एक बहुत ही खूबसूरत जंगल में है, लेकिन तभी अरोरा को यहाँ पर फील होता है कि उसके आसपास कोई जरूर है। इसके बाद वो आवाज देने लगती है और कहती है अगर यहाँ पर कोई है तो मेरे सामने आ जाओ।
और वहाँ पर Maleficent होती है जो कि अरोरा से कहती है कि अगर मैं तुम्हारे सामने आऊँगी तो तुम मुझे देखकर डर जाओगी। तब अरोरा कहती है कि मैं तुमसे नहीं डरूंगी। तब Maleficent उसके सामने आ जाती है और प्रिंसेस अरोरा उसे अपने सामने देखकर बहुत खुश हो जाती है और वो उससे कहती है कि आप तो मेरी माँ के समान है, आप मेरा बचपन से ख्याल रखती आ रही हैं और मुझे हमेशा फील होता था कि आप बस मेरे अगर पास ही हैं। और Maleficent को ऐसा सुनने पर विश्वास नहीं होता और अरोरा उसे ये भी कहती है कि मुझे आपका ये कौवा बहुत प्यारा लगता है। तब Maleficent उसे उस कौवे से मिलवाती है। तब Maleficent उसे उस तालाब के पास लेकर जाती है जहाँ पर वो सारे लोग बहुत सारी मस्ती करते हैं। और अब यहाँ पर हम जान पाते हैं कि Maleficent भी अब इस लड़की से कहीं ना कहीं बहुत प्यार करने लगी थी, इसीलिए अब Maleficent नहीं चाहती थी कि उसका दिया हुआ श्राप अब पूरा हो। इसीलिए जब वो एक रात सो रही होती है तो Maleficent वहाँ पर आती है और उसने श्राप को वापस लेने की बहुत सारी कोशिश करती है, लेकिन अफसोस ऐसा हो नहीं पाता क्योंकि Maleficent ने श्राप देने से पहले ऐसा कहा था कि इसे दुनिया की कोई ताकत इस श्राप को खत्म नहीं कर सकती और ये आखिरी समय तक चलेगा। और इसी बात को लेकर वो अब काफी ज्यादा परेशान थी क्योंकि अब जल्दी ही अरोरा का सोलहवां जन्मदिन आने वाला था, इसीलिए अब वो दुआ करती है कि इसे जल्दी से इसका सच्चा प्यार मिल जाए। अब हम देखते हैं कि प्रिंसेस अरोरा अब अपने घर जा रही होती है क्योंकि उसका सोलहवां जन्मदिन अब जल्द ही आने वाला था। लेकिन वो जा ही रही होती तभी रास्ते में उसे एक लड़का मिलता है जो कि एक राजकुमार होता है और वह उसी की उम्र का होता है। और यहाँ पर ये दोनों जैसे ही एक दूसरे को देखते हैं तो ये एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। लेकिन इसके बाद अरोरा वापस अपने घर चली जाती है और वो घर जाकर उन तीनों परियों से कहती है कि मैं इस घर से दूर जाना चाहती हूँ। तो परियों को लगता है कि शायद उसे इस बात का पता चल गया है कि इसके पेरेंट्स अभी भी जिंदा हैं और ये वापस अपने राज में जाना चाहती है। अब उसके सोलहवें बर्थडे के पहले ही वो परियां उसे सब कुछ बता देती हैं और उसे सारा इतिहास बता देती हैं और उसे सारा इतिहास बता डालती हैं। और यहाँ पर वो ये भी बताती है कि तुम्हें जिसने श्राप दिया है वो कोई और नहीं बल्कि Maleficent ही है। और ऐसा सुनकर अरोरा को उनकी बातों पर विश्वास नहीं होता और यहाँ पर वो काफी परेशान होकर दौड़ते हुए Maleficent के पास आती है। तब वो अपना तब वो Maleficent से पूछती है कि आखिर मैंने जो कुछ भी सुना है क्या वो सच है। तब यहाँ पर उसे Maleficent प्यार से समझाती है कि हाँ ये सारी बात सही है, मैंने तुम्हें श्राप दिया था लेकिन मेरा दिल अब बदल चुका है। वो बताती है कि मैंने सिर्फ तुम्हारे फादर की वजह से तुम्हें श्राप दिया था और अब मैं भी नहीं चाहती कि तुम मर जाओ और मैं तुमसे अब बहुत प्यार करने लगी हूँ। लेकिन यहाँ पर प्रिंसेस अरोरा काफी ज्यादा हर्ट हो जाती है और वहाँ से रोकर जाने लगती है और यहाँ से भागकर वो सीधा अपने किंगडम जाती है और वहाँ पे जाकर अपने फादर स्टीफन के गले लग जाती है और उनसे कहती है कि डैड मैंने तुम्हें काफी ज्यादा मिस किया। अब स्टीफन अरोरा को यहाँ देखता है तो उसे तीनों परियों पर बहुत ज्यादा गुस्सा आता है। कहता है कि जब मैंने अरोरा को सोलहवें जन्मदिन के बाद लाने को कहा था तो वो इसे एक दिन पहले क्यों यहाँ पर लेकर आई। और वो अपने सैनिकों को आदेश देकर अरोरा को एक कमरे में बंद करवा देता है जहाँ पर आसपास कुछ भी ना हो। लेकिन यहाँ पर स्टीफन चाहकर भी उस श्राप को थोड़ी ना रोक पाता, इसलिए जैसे ही सोलहवें जन्मदिन का उसका शाम होने वाला होता है तो श्राप का असर होने लगता है उस पर और वह खुद ब खुद उस रूम में जाने लगती है जहाँ पर जादुई चरखे जलाकर रख दिए गए थे। और यहाँ पर वो श्राप के असर की वजह से उस चरखे की सुई को खुद ब खुद जाकर टच कर लेती है और उसे छूते ही वो एक बहुत ही गहरी नींद में चली जाती है। और ऐसा देखकर वहाँ का राजा बहुत परेशान हो जाता है क्योंकि उसकी बेटी का श्राप पूरा हो चुका था और उसे पता चल चुका था कि अब मेरी बेटी कभी नहीं उठेगी। अब हम दूसरी तरफ देखते हैं कि Maleficent को काफी ज्यादा दुख हो रहा होता है, इसीलिए वो उस कौवे से कहकर उस राजकुमार को बुलवाती है, क्योंकि उसे लगता था कि जो राजकुमार उसे रास्ते में मिला था, क्या पता उन दोनों को सच्चा प्यार हो। तब Maleficent उस लड़के को बेहोश करके किंगडम की तरफ़ बढ़ने लगती है। अब यहाँ दूसरी तरफ़ किंगडम में हम उन तीनों परियों को देखते हैं जो कि उसके फादर से कह रहे होते हैं कि आप ही अपनी बेटी को किस करें, क्योंकि आपसे ज़्यादा कोई प्यार उससे नहीं कर सकता। और क्या पता हो सकता हो कि आप ही उसका सच्चा प्यार हो। अब स्टीफन बताता है कि मैं कभी भी किसी का सच्चा प्यार नहीं हो सकता, क्योंकि मैंने Maleficent को ही धोखा दिया था और इसी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। अब हम दूसरी तरफ़ Maleficent को देखते हैं जो कि उस लड़के के साथ उस किंगडम पर पहुँच रही होती है, जहाँ पर स्टीफन ने हर तरफ़ उसे पकड़ने के लिए ट्रैप बिछा रखे होते हैं। लेकिन Maleficent सारे ट्रैप से बचते हुए उस रूम तक पहुँच जाती है और जब Maleficent उस लड़के को अंदर भेजती है तो वो प्रिंसेस अरोरा के पास जाता है और वो प्रिंस अरोरा को किस करता है, लेकिन उसके किस करने के बावजूद भी अरोरा नहीं जगती। इससे Maleficent को पता चल जाता है कि ये इसका सच्चा प्यार नहीं है। तब Maleficent ऐसा देखकर काफ़ी सदमे में आ जाती है और वो रोने लगती है और उसे जाते जाते कहने लगती है कि मुझे तुम्हारी बहुत याद आएगी और मैं तुम्हें कभी नहीं भूल पाऊँगी। और इतना कहते हुए Maleficent रोते हुए इसके सिर पर किस कर लेती है और वो वहाँ से जाने लगती है। लेकिन तभी उसे पीछे से आवाज़ आती है कि रुकिए गॉड मदर, और ये आवाज़ प्रिंसेस अरोरा की ही होती है। और इससे हम जान पाते हैं कि प्रिंसेस अरोरा का सच्चा प्यार Maleficent ही थी, क्योंकि Maleficent उसे दिल से प्यार करती थी, वो भी बिना किसी मतलब के। तब प्रिंसेस अरोरा Maleficent से कहती है कि मैं आपके साथ जंगल में रहना चाहती हूँ। तब Maleficent उसे अपने साथ लेकर जंगल की तरफ़ जाने लगती है, लेकिन तभी पीछे से स्टीफन के लोग उन पर जाल डाल देते हैं और वो लोहे का जाल होता है, क्योंकि स्टीफन अच्छे से जानता था कि लोहा परियों को जला सकता है, जिसकी वजह से वो इस बात का फ़ायदा उठा लेता है और वो पूरे महल को लोहे से कवर कर देता है। अब Maleficent उस जाल में पूरी तरीके से फंस कर बेबस हो चुकी थी और वो गुस्से में आकर अब उस कौवे को ड्रैगन बना देती है, जिसकी वजह से वो बड़ा ड्रैगन बनकर सारे सैनिकों पर आग उगलने लगता है और वो Maleficent को आज़ाद कर देता है। लेकिन तभी वहाँ स्टीफन अपने सैनिकों के साथ आकर Maleficent को चारों तरफ़ से घेर लेता है और यहाँ पर वो खुद को एक लोहे से कवर कर रखा था और यहाँ पर वो Maleficent पर हमला करने लगता है। और दूसरी तरफ़ हम देखते हैं कि प्रिंसेस अरोरा को वहाँ पर महल के अंदर Maleficent के विंग्स मिल जाते हैं, जो कि खुद ब खुद फड़फड़ा रहे होते हैं और ऐसा लगता है कि जैसे वो Maleficent के पास जाना चाहते थे। और ऐसा देखकर प्रिंसेस अरोरा उन विंग्स को आज़ाद कर देती है और वो विंग्स खुद ब खुद उड़कर Maleficent के पास जाकर वापस से जुड़ जाते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि Maleficent अब फिर से उड़ने लगती है और वो अपने ड्रैगन को आज़ाद करवा लेती है, लेकिन तभी स्टीफन उसे चैन से पकड़ लेता है और Maleficent उसे अपने साथ ही उड़ाकर लेकर जाने लगती है, लेकिन वो उसे मारती नहीं है। लेकिन स्टीफन मौके का फ़ायदा उठाकर उस पर पीछे से हमला कर देता है और उसके विंग्स को फिर से पकड़ लेता है, जिसकी वजह से दोनों एक साथ नीचे गिरने लगते हैं। लेकिन जैसे ही वो लोग नीचे गिरने वाले होते हैं, Maleficent अपने पंखों को खोल लेती है और वो उड़ जाती है, लेकिन स्टीफन नीचे गिरकर मारा जाता है। अब हम अगली सुबह देखते हैं कि Maleficent अपने जंगल के बॉर्डर्स को हटा देती है और वहाँ पर दोबारा से खूबसूरती छा जाती है। और अब हम देखते हैं कि Maleficent प्रिंसेस अरोरा को वहाँ की क्वीन बना देती है और वो किंगडम और जादुई जंगल आपस में मिल जाते हैं और यहाँ पर भी ये लोग फिर से हंसी खुशी के साथ रहने लगते हैं। और इसी सीन को दिखाते हुए इस मूवी का यहीं पर एंड हो जाता है। अगर आपको इस मूवी का दूसरा पार्ट भी देखना है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं।